अरे हम तो वो हैं जो कभी किसी भी प्रकार से पहल नहीं करते, लेकिन फिर भी असहिष्णु हो गए। मैं तो कहता हूं एक बार ढंग से असहिष्णु होकर के ही देख लो, क्या पता, अरे क्या पता ये खरपतवार साफ ही हो जाए। ये जो फसल उभर नहीं पा रही, इसके बीच में जो बीच में कांग्रेस घास खड़ी है, ये उखड़ ही जाए। असहिष्णु होकर के देख ही लो। मैं तो खुद कहता हूं 15 मिनट के लिए पुलिस हटा के ही देख लो एक बार। मैं तो देख रहा था वो छोटे छोटे बच्चों का, बोला बहुत अच्छी सुंदर हूर होंगी, आपको पता नहीं है कि ये अगर समंदर में भी थूक देंगे समंदर मीठा हो जाएगा, शहद से मीठा हो जाएगा। मैंने कहा मौलानाओं के दिमाग में भी थूक सके नहीं मैं, जहां इतना कचरा भरा पड़ा है थोड़ा सा अमृत वहां भी आ जावे, अरे थोड़ा सा वहां भी थुकवा दो, ये तुम समंदर में क्यों थुकवाना चाहते हो? फिल्मों के अंदर आता है कि जब तक बजरंगी भाईजान मोहम्मद के नाम की कवाली नहीं गाता है तब तक तो उसको सफलता भी नहीं मिलती है, जब तक हनुमान जी को मान रहा है तब तक नहीं मिलती है। कहता है मोहम्मद भर दो झोली या मेरी मोहम्मद, अरे मोहम्मद की खुद की यार झोली खाली रही थी, उसका भंडारी तक बचा था लास्ट में, वो किसकी झोली भरेगा? उसका खुद का खानदान कुछ साल के बाद खत्म हो गया, वो किसकी झोली भरेगा भाई? हैं? लेकिन हमारे दिमाग के अंदर ये वायरस डाला जा रहा है कि वो झोली भरेगा, वो झोली भरेगा। साथ ही साथ मैं आप सभी से अपील करना चाहूंगा कि विश्वानी सेवा फाउंडेशन को आप सभी डोनेट अवश्य करें, क्योंकि हमारी यह फाउंडेशन आप लोगों से बूंद बूंद भर के जो हमारी गगरी भरती है वो हम किसी ना किसी गुरुकुल या फिर गौशाला या गाय के लिए कार्य करने वाले लोगों को प्रदान करते हैं, अपनी तरफ से आपका निमित्त बनकर सप्रेम भेंट करते हैं। तो आपकी जो भी इच्छा हो हमें वह भेज सकते हैं।
अंकुर भाई ने वामपंथ को भी स्पर्श किया, ठीक है। और हम जानते हैं अभी कुछ दिनों पहले एक भाई 20-25 वर्ष का एक युवा ऐसी बात कर रहा था, कह रहा दीदी आप मानते हो, आप संस्कृत के स्टूडेंट हो, आप रामायण और महाभारत तो एपिक्स है ना, महाकाव्य है ना, वो सीधी बात जो हम कहते हैं भाई काल्पनिक है, कहाँ से आए, कहानियां लिख दी है किसी ने, कौन राम थे कौन कृष्ण थे, ये सारी बातें होती है। थोड़े दिनों पहले पिंजरा तोड़ की बात हम कर रहे थे, तो पिंजरा तोड़ कहाँ से आया भाई, लड़कियों के दिमाग में भरना कि तुम देखो कैद हो, तुम्हें पिंजरा तोड़ना है। तो ये जो वायरस इंजेक्ट किया जा रहा है, ये इस्लाम भी उसके साथ साथ चल रहा है, ये दोनों मतलब दोनों शत्रु हैं वो साथ में मिलकर काम कर रहे हैं और इनका सीधा सीधा प्रयास संस्कृति की हत्या करना है। जैसे अभी आयुषी जी ने बताया ना, भारतस्य प्रतिष्ठे संस्कृतम संस्कृतिस्तथा, तो किस तरह उस प्रतिष्ठा को, उन स्तंभों को नेस्तनाबूद किया जाए, उनका प्रयास है। तो अंकुर भाई वो अभी किस स्तर पर हैं और हमें आप लोग तो हम लोग जो योद्धा है वो कार्य कर रहे हैं, लेकिन यहाँ जितने भी लोग बैठे हैं हमें सामान्य स्तर पर किस रूप की तैयारी की आवश्यकता है, वो आप।
धन्यवाद। ये सवाल मेरे तक लाने के लिए, क्योंकि आशीष भाई ने उस पर बहुत कुछ कहा है। मैं इस पर यह कहना चाहूँगा कि हमारे प्रथम विधि मंत्री यानी कि डॉक्टर BR Ambedkar ने अपनी पुस्तक भारत अथवा पाकिस्तान का विभाजन, इसमें इस विषय को बहुत अच्छे तरीके से छुआ। उसके बाद या कहें कि उसके साथ ही साथ प्रथम गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल ने भी भारत के विभाजन के बाद ये बात कही कि जो लोग 85% से अधिक मतदान करके मुस्लिम लीग का चयन कर रहे थे, उनमें से तो 10% लोग भी पाकिस्तान नहीं गए। 90% के आसपास आबादी अभी भी यहां पर है जिन्होंने वोट किया था। तो ऐसा क्या हो गया कि एक रात में ही इनके विचार बदल गए और ये अपने विभाजित देश नहीं गए और इसी राष्ट्र में रह गए। तो इसी प्रकार से प्रथम CDS general Bipin Rawat ji ने भी कहा कि देश ढाई मोर्चे पर लड़ रहा है, एक मोर्चा है पाकिस्तान और एक मोर्चा है चाइना और आधा मोर्चा है देश के अंदर। अब आधे मोर्चे के विषय पर उन्होंने भी कुछ खुल करके नहीं बताया। हमारी विडंबना यह है कि हम युद्ध के मैदान में तो हैं, लेकिन ना तो हमारे प्रथम कानून मंत्री, ना हमारे पहले गृह मंत्री और ना हमारे प्रथम CDS ने खुल करके शब्द सह जो कहना चाहिए था उस शब्द में हमारे दुश्मन का बोध नहीं कराया। स्पष्टतया उन्होंने घटनाएं बताई, उन्होंने बताया कि यहां ऐसा हो रहा है, वहां ऐसा हो रहा है, लेकिन खुल करके यदि बता देते तो आज हमारे साथ में ऐसा सीन ना बन रहा होता कि सोचिए कि माता पिता एक ही बेड पर पड़े हों मरणासन्न, यानी कि उनकी अंतिम सांसें चल रही हैं, हम उनकी संतानें हैं छोटी छोटी 8-10 साल की, उनके सामने खड़े हैं, वो हमारी तरफ इशारे तो कर रहे हैं कि अपने पीछे देखो, लेकिन वो ये नहीं कह रहे कि पीछे जो तेरा चचा जान खड़ा है वही तेरा दुश्मन है और मेरे मरने के बाद एकदम वो तेरा गला घोटने वाला है और इस सब के ऊपर अपना झंडा गाड़ने वाला है। मैं ऐसे माँ बाप का क्या करूं कि वो मुझे सू सू तो कर रहे हैं, सीधे नहीं कह रहे तेरे पीछे तेरा दुश्मन खड़ा है, पकड़ उसे, या उससे बच या उससे भाग। उन्होंने हमें स्पष्ट नहीं कहा तो यह बात हमें स्वयं समझनी पड़ेगी। आधा मोर्चा वो है जो इस राष्ट्र के देश के अंदर है। हमारे भारत की सरकार ने बड़े बड़े चिनूक विमान, बैलिस्टिक मिसाइल और एक तो वो कौन सा जहाज था, राफेल ले आए, बम ले आए, परमाणु बम लगा दिए, सब बॉर्डर पर लगा दिए और सबकी दिशाएं भारत की ओर से पाकिस्तान और चाइना की तरफ कर दी। उनको तो हम बम मार करके फोड़ देंगे, लेकिन उनकी आबादी से अधिक दुश्मन जो इस 140 करोड़ की आबादी के भीतर बैठे हुए हैं उसको तो बम छोड़ दिया, हम गोली भी नहीं मार सकते।
क्योंकि उसको पहचानना मुश्किल है। वो जो बालक आपके घर में है, वो जो ये कह रहा है कि इस किताब को उठाकर बाहर फेंक दो, इसको जला दो, इसमें नारी के विरोध में है, इसमें दलित के विरोध में है, इसी SC ST के विरोध में है, ये तो छोटे बच्चों के भी विरोध में है, ये हमारे अस्तित्व के ही विरोध में है, इसको भी निकालो। रामचंद्र जी को पूजना बंद करो, कृष्ण को मानना बंद करो, ऋषि दयानंद को मानना बंद करो, ये हवन बंद कर दो, इसमें पानी डाल दो क्योंकि इससे प्रदूषण होता है। इवन ये तक हो गया कि अब तो शव दाह गृह भी बंद हो जाने चाहिए, क्योंकि उनसे जो अग्नि निकलती है, धुआं निकलता है, उससे भी प्रदूषण होता है। तो क्या करें, दफना दें और हजारों हेक्टेयर भूमि को हमेशा हमेशा के लिए बंजर बना दें, उसमें जहां जहां खेती भी ना हो सके ऐसा कर दें। ये वो आधा मोर्चा है। तो मैं इस आधे मोर्चे को दो बाप की आज्ञाकारी औलाद कहता हूं। दो बाप की आज्ञाकारी औलाद कैसे? देखिए, हमने कहा कि दो दुश्मन तो हैं, एक है पाकिस्तान, एक है चीन। पाकिस्तान की आइडियोलॉजी इस्लामिक शरियाई कानून पर चलती है और चीन की जो आइडियोलॉजी है वो वामपंथी विचारधारा पर चलती है। एक समय ऐसा था जब वामपंथी विचारधारा बहुत प्रबल थी, जिस समय बंगाल के अंदर ये ममता बनर्जी से पहले जो वामपंथी वहां सरकार थी, 10 ज्योति बसु जी की जो सरकार थी, 10,000 दलित हिंदू जब बंगाल छोड़ करके भारत आ रहे थे और सुंदरबन में एक टापू पर बसने का प्रयास कर रहे थे, ज्योति बसु ने अपने लोगों को, ना कोई पुलिस ना फोर्स, अपने लोगों को बंदूक देकर के उनकी हत्याएं करवा दी थी। और उन लोगों को मरवाने के बाद आप समझिए कि तकरीबन 10 से 12 हजार दलित हिंदुओं का नरसंहार हो गया और हमें और आपको पता तक नहीं है। इतना बड़ा नरसंहार हुआ और हमें पता तक नहीं है। लेकिन एक तबरेज जो बाइक चोरी कर रहा था और लोगों ने उसको पकड़ लिया और पतली पतली संटियों से मार रहे थे, उसकी मृत्यु 5-6 दिन के बाद झारखंड की जेल में हार्ट अटैक से होती है, लेकिन वो मामला यूएन पहुंच जाता है। 5000 सिखों की हत्या दिल्ली के अंदर होती है, लेकिन मामला यूएन नहीं पहुंचता। 15,000 लोग गैस से घोट करके भोपाल में मार जाते, लेकिन मामला यूएन नहीं पहुंचता। लेकिन एक व्यक्ति हार्ट अटैक से मरता है तो मामला यूएन पहुंच जाता है और 10,000 लोगों को सुंदरबन में मार करके फेंक दिया जाता है समुद्र में, लेकिन मामला हम तक नहीं पहुंचता है। यह होता है इकोसिस्टम। वामपंथी विचारधारा उस समय पर कैडर बहुत ज्यादा मजबूत था। दूसरी तरफ इस्लामिक विचारधारा, जिस समय पर लोग ये कहते हैं कि जी आपने आरंभ किया, क्या आरंभ किया कि बाबरी मस्जिद विध्वंस कर दिया। मेरा ये बहुत पक्का एक विश्वास है कि सनातन कभी भी आरंभ नहीं करता, किसी भी झगड़े की शुरुआत नहीं करता, वो समापन तो करता है।
प्रधान जी, अगर कोई भी व्यक्ति यज्ञ में आने से रह जाए तो जो अंतिम की जो पूर्णाहुति होती है वो डाल देता है। हम समापन करने विश्वास करते हैं, आरंभ हो ना हो, लेकिन हम ये विश्वास करते हैं कि भले ही शुद्धिकरण करके शुरुआत से आरंभ ना किया हो, लेकिन यदि हम अंत में पहुंच गए तो समापन अवश्य करेंगे। सनातन ने हमेशा समापन तो किया है, चाहे आप कितने दंगे देख लो, लेकिन हमने कभी भी शुरुआत नहीं की। तो जब यह मामला आया कि बाबरी मस्जिद विध्वंस ना होता तो मुंबई के ये दंगे ना होते, मुंबई में ये विस्फोट ना होते, तो मैंने उसकी रिवर्स इंजीनियरिंग करी और मुझे एक चीज प्राप्त हुई कि अजमेर दरगाह शरीफ, जो कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को ख्वाजा का अर्थ तो होता है बीच वाला, और जिसके मामले पर बहुत ज्यादा कंट्रोवर्सी भी हो चुकी है, लेकिन मानते नहीं, तो मैं ख्वाजा ही कह रहा हूं, कुछ और शब्द का प्रयोग नहीं करूंगा। तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जिनका इन्होंने कहा कि भाई जो सूफीज्म था उसने हिंदुओं का कन्वर्जन किया, तो वहां पर तकरीबन 250 हिंदू लड़कियों के साथ में सामूहिक दुष्कर्म हुआ। और किन्होंने किया? वो किया ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह के खादिमों ने। खादिम वो होते हैं पुजारी, जिस ब्राह्मण या पुजारी समाज के पीछे आज आप देखोगे पूरा सोशल मीडिया लगा हुआ है, वे ही पुजारी थे, बस वो उनके पुजारी थे, क्योंकि उनका नाम सलीम चिश्ती था इसलिए वो बच गए, क्योंकि उस समय पर कांग्रेस नीत सरकार थी इसलिए वो बच गए। वो जो गुस्सा था अजमेर का, राजस्थान के इतने सारे लोग उस समय बाबरी के कलंक को मिटाने के लिए अपने रक्त से वहां पर पहुंचे। अंत में बताया जाता है कि राजस्थान के लोगों ने अपना घर का पता भी रास्ते पर, सड़क पर भी लिखा अपने खून से, और पता लगा कि राजस्थान के और अजमेर के आसपास के कितने लोग वहां पर आए थे। अगर हमारे अंदर पौरुष होता, साहस होता, वीरता होती, तो हमारी एक बेटी, जैसे कि कहा कि एक बेटी के अपमान के बाद महाभारत हो गया, रामायण हो गई, करोड़ों लोगों का भी अगर हमें नरसंहार करना पड़ा तो हमने किया, लेकिन उसकी अस्मिता पर उसने नजर कैसे डाली, उसका हमने प्रतिशोध लिया, उसका ना केवल विरोध किया, प्रथम सर्जिकल स्ट्राइक भी की, श्रीलंका में जाकर हमने मारा भी, 7 समंदर पार भी किए, लेकिन 250 लड़कियां, और किसकी लड़कियां? किसी रिक्शे वाले की नहीं थी, किसी मजदूर की नहीं थी, IAS, IPS, professors, एकदम elite class. Sophia girls college में ऐसी एडमिशन नहीं होता। उस महीने में जो लाखों रुपए महीने के कमाते थे बड़े बड़े बिजनेसमैन, उनकी लड़कियों का हुआ, और उसके बाद आकर के बाबरी विध्वंस हुआ। अरे हम तो वो हैं जो कभी किसी भी प्रकार से पहल नहीं करते, लेकिन फिर भी असहिष्णु हो गए। मैं तो कहता हूं एक बार ढंग से असहिष्णु होकर के ही देख लो, क्या पता, अरे क्या पता ये खरपतवार साफ ही हो जाए।
ये जो फसल उभर नहीं पा रही, इसके बीच में जो बीच में कांग्रेस घास खड़ी है, ये उखड़ ही जाए। असहिष्णु होकर के देख ही लो, मैं तो खुद कहता हूं 15 मिनट के लिए पुलिस हटा के ही देख लो एक बार। मैं तो कई बार कहता हूं, अरे बिना हटाए तुम्हारी नस्लें समाप्त कर दी थी, इस बात को याद रखो, बिना हटाए।
सही बात है, सही बात।
फिर कहते हो पुलिस भी तुम्हारे साथ खड़ी हो जाती है। मुजफ्फरनगर में शुरुआत करके देखी थी, मैं वहीं से हूं, पुलिस भी वहीं खड़ी थी, 15 मिनट छोड़ो, पुलिस वहीं थी, एक सेकंड को भी नहीं हटी थी।
हाँ
और फिर कहते हो तो ये सारे जितने गांव पर तो मैडा फेर दिया, बुलडोजर चला दिया जी। हमारे इनर टिकैत साहब ने तो, नरेश टिकैत जी ने एक बार आह्वान किया था,
हाँ जी, पंचायत।
और वे जो उनके जहां वो जाकर के सीधे मुंदे होते वो तो जगह भी नहीं बची उनकी, बन भी नहीं पाई दोबारा। तो वो होने के बाद बाबरी विध्वंस हुआ, उसके बाद इन्होंने 93 किया मुंबई के अंदर। उसके बाद एक पूरा एस्पेक्ट बन गया कि भाई मुसलमान मतलब आतंकवादी। उनके पास में माइंड नहीं था, उनके पास में कोई शुगर डैडी नहीं था जो उनको सहलाता रहे, फुसलाता रहे, पीछे से पैसा देता रहे और उनके डिफेंड में खड़ा होता रहे। जितने लोग जेल में गए वो फिर निकले नहीं। उसके बाद उन्होंने जो कार्य करके देखा वहीं में फंसते रहे और उस तरफ वामपंथियों का कैडर समाप्त होता चला गया। वामपंथी इस्लामिकों का शुगर डैडी बना।
हाँ
उन्होंने कहा कि हम आपको वैचारिक इनपुट देंगे, आप हमें कैडर दो।
सही
इस्लामिकों के पास में सुअर की तरह जब 12 बच्चे पैदा होंगे, यही नहीं पता कि किसके पास कच्छा है, किसके पास बनियान है, किसका सिनक चल रहा, किसका नीचे से चल रहा, किसका ऊपर से, जब यही नहीं पता तो कहीं ना कहीं तो भर्ती होगा ही। वामपंथियों ने उस आबादी का इस्तेमाल किया।
सही
आज आप देखो कहीं बम बारूद फूट जाए, किसी की हत्या कर दी जाए, जिस टाइम तक वो मार रहा होगा तो हमें फक्र है, इस्लाम का नाम बुलंद है, लेकिन जैसे ही उसका पित्तल भर दिया जाएगा तुरंत आ जाएगा, अरे यो तो प्रोफेसर का बेटा था, यो तो भाई साहब स्कूल हेडमास्टर का लौंडा था, यो तो डांसर बनना चाह रहा था, यो तो क्रिकेटर बनना चाह रहा था, इसकी तो बॉलिंग बड़ी फास्ट थी, ये तो टिकटॉक पर डांस कर रहा था, बड़ा स्वीट था।
सही बात।
वो क्या चल रहा है आजकल? It's so beautiful, it's so elegant, it's looks like a wow. ऐसा कौन था? Sharjeel Imam.
इमाम।
It's looks like a wow, Sharjeel Imam, वो तो इतना पढ़ा लिखा है।
हाँ रखी।
अफजल गुरु, अरे वो तो इतना एलीट बंदा था, it's looks like a wow.
और जब तक ये हमास की भी बात है, जब तक वो लोग इजराइलियों को मार रहे हैं, यजीदी लड़कियों की मंडियां लगा रहे हैं, उन्हें दो दो कौड़ी में बेच रहे हैं, तब तक इस्लाम का नाम बुलंद हो रहा है। हम अपने जो फिलिस्तीनी भाई हैं, मुसलमान भाई हैं, उनके साथ हैं, क्योंकि उन्होंने जो शरिया में लिखा हुआ है या जो हदीस में लिखा हुआ है कि यदि एक यहूदी पत्थर के पीछे भी छिप जाएगा तो पत्थर चीख कर कहेगा, ये मोमीन मेरे पीछे यहूदी छिपा हुआ है, इसका अंत कर, इसको मार दे। जब तक अंतिम यहूदी नहीं निपट जाएगा तब तक कयामत भी नहीं आएगी और तब तक 72 हूर भी नहीं मिलेगी। मैं तो देख रहा था वो छोटे छोटे बच्चों का, बोला बहुत अच्छी सुंदर हूर होंगी, आपको पता नहीं है कि ये अगर समंदर में भी थूक देंगे समंदर मीठा हो जाएगा, शहद से मीठा हो जाएगा। मैंने कहा मौलानाओं के दिमाग में भी थूक सके नहीं मैं, जहां इतना कचरा भरा पड़ा है थोड़ा सा अमृत वहां भी आ जावे, अरे थोड़ा सा वहां भी थुकवा दो, ये तुम समंदर में क्यों थुकवाना चाहते हो? वहां भी शहद बन जाएगा थोड़ा सा, वहां भी थोड़ी मिठास आ जाएगी। रात दिन हमारे खिलाफ इतनी, मेरे खिलाफ तो फतवे निकाल रखे, मारने तो लग के उन्होंने। मैं जब वामपंथियों का कैडर समाप्त हो रहा था और उनको वैचारिक कोई गुरु नहीं मिल रहा था, कोई ये कहने वाला नहीं मिल रहा था कि अरे 300 लोगों के लिए बम फोड़े, वो थोड़ा ही ना फोड़ सकते हैं, क्योंकि उस दिन तो 17वां रोजा था। आपको पता है इस बात का? कुरान के अंदर एक आयत आती है 9:5, उसमें कहा गया है कि जब ये हराम के महीने बीत जाए तो इन काफिरों और मुशरिकों को घेरो। पहला तो लिखा सीधा ही कत्ल कर दो, घेरो, घात लगाओ जब तक कि वो जकात ना दे दे, नमाज ना पढ़ ले, तब जाकर के उनका रास्ता छोड़ो। और बद्र की लड़ाई 17वें रमजान में हुई थी, उसी के आधार पर 93 के बम धमाके हुए थे। इस बात को खुद राकेश मारिया अपनी किताब में लिखता है कि टाइगर मेमन और जितने भी उस टाइम पे ये प्लान बनाने वाले लोग थे, दाऊद इब्राहिम जैसे, इन्होंने खास करके, और अल्लाह के फजलो करम से वो दिन जुमा भी था। अब आप मंदिर से निकलोगे प्रसाद लेकर निकलोगे, लेकिन जब वे जुमे के दिन नमाज पढ़ के बाहर निकलते हैं तो क्या लेकर निकलते हैं? हाँ, सांस्कृतिक विभेद है। वे पत्थर लेकर नहीं निकले थे उस दिन, बम लेकर निकले थे। भाई साहब ने बताया कि बंटवारे के टाइम पे ये हुआ, 14 अगस्त की इन्होंने बात की, 14 अगस्त को अंतिम जुमा था रमजान का, जिस दिन जयपुर में बम धमाके हुए थे, रमजान चल रहे थे। जानबूझकर उन्होंने ये काम किए। और फिर आपको पता है जब सन 2002 में गोधरा की ट्रेन जलाई गई थी, क्या बताया गया, उसका क्या पर्सपेक्टिव बनाया गया? यह पर्सपेक्टिव बनाया गया, पहले तो यह कहा गया कि चिंगारी लगी और उससे आग लगी, फिर कहा गया हिंदुओं ने स्वयं अपने आप को जला लिया, फिर कहा गया कि नरेंद्र मोदी ने खुद हिंदुओं को जलाया ताकि उसकी सत्ता वापस आ सके।
ये चीज आज चल रही है कि जिससे हम लड़ ही नहीं सकते। कोर्ट खुद खड़ा होकर के कह देता है जी वो तो हेडमास्टर का लड़का है, वो तो हॉकी बहुत अच्छा खेलता था। इस बात को पूरी तरह से इग्नोर कर दिया जाता है। वामपंथ अर्थात चीन और ईसाइयत जो इस्लामिक विचारधारा अर्थात पाकिस्तान, इन दोनों विचारधाराओं का एक कॉकटेल बनाया गया जिसको पी करके आपके घर के बच्चे, वो हिंदू नामी भी हैं, सिख नामी भी हैं, ईसाई भी हैं, मुस्लिम भी है, उनकी कोई एक पहचान नहीं, वो आपके बीच में ही ज़ॉम्बीज बन करके घूम रहे हैं। और सबसे बड़ी विडंबना ये है कि ना हम उनके ऊपर रफाल छोड़ सकते, ना परमाणु बम मार सकते, इवन छोड़ो उनको थप्पड़ भी नहीं मार सकते, क्योंकि इन दानवों के पास सबसे ज्यादा मानवाधिकार है। क्योंकि मानवाधिकार आयोग मानवों के लिए नहीं आता है, वो केवल और केवल उन दानवों आतंकवादियों के लिए आता है जो इस मानवता के लिए सबसे बड़ा संकट बनकर खड़े हुए हैं। आज की तारीख में जो आपने कहा कि यह आतंकवाद किस चरम पर खड़ा हुआ है, तो आज 500 से ज्यादा आतंकवादी संगठन पूरे विश्व के अंदर मोहम्मद और इस्लाम के नाम पर बने हुए हैं, लेकिन फिर भी एक सुर में कोई कहने को तैयार नहीं कि ये मजहब आतंकवाद का मजहब है। ये है उनका इकोसिस्टम, ये है उनके कदमों में पड़ी हुई उनकी चरण धूली चाटने वाली मीडिया, ये है उनका इकोसिस्टम कि वो किसी को भी हेडमास्टर का बेटा और उनको शांति प्रिय बता देते हैं। फिल्मों के अंदर आता है कि जब तक बजरंगी भाईजान मोहम्मद के नाम की कवाली नहीं गाता है तब तक तो उसको सफलता भी नहीं मिलती है, जब तक हनुमान जी को मान रहा है तब तक नहीं मिलती है। कहता है मोहम्मद भर दो झोली या मेरी मोहम्मद, अरे मोहम्मद की खुद की यार झोली खाली रही थी, उसका भंडार इधर बचा था लास्ट में, वो किसकी झोली भरेगा? उसका खुद का खानदान कुछ साल के बाद खत्म हो गया, वो किसकी झोली भरेगा भाई? हैं? लेकिन हमारे दिमाग के अंदर ये वायरस डाला जा रहा है कि वो झोली भरेगा, वो झोली भरेगा, नहीं भर सकता। ये हमें समझने और समझाने की आवश्यकता है सभी को। आज का जो विषय है वो आर्य समाज के योगदान पर टिका हुआ है। आज आप देखना कि जितने भी संगठन बने बैठे हैं वो या तो कंठी माला लेकर बैठे हैं, या उनका ध्यान तो होगा फिल्म में और सीरियल में और यहां माला चलती रहेगी, या फिर ढोल ढपली लेकर वे समाज में उतर गए हैं, या चाहे वे रोड पर खड़े हैं चाहे सड़क पर खड़े हैं। आज आप देखोगे कि इस आतंकवाद के खिलाफ यदि कोई व्यक्ति खड़ा है, यदि कोई समीक्षात्मक दृष्टि लेकर के अपने विचार रख रहा है, तो उसकी बैक में कहीं ना कहीं आर्य समाज ऋषि दयानंद है।
उनमें से कई तो नाम भी नहीं लेते, सीधा सीधा आतंकवाद।
हाँ, बहुत लोग हैं आतंकवाद, वो नाम नहीं लेंगे, उनसे तो आप उम्मीद छोड़ दो। आतंकवाद के समाप्ति की ओर और उस विचारधारा के उद्घाटन की ओर, उस विचारधारा को एक्सपोज करने के लिए यदि कोई व्यक्ति खड़ा हुआ है तो आप थोड़ा सा भी अगर कुरेद के देखेंगे तो उसके बैकग्राउंड में कहीं ना कहीं आर्य समाज आपको अवश्य मिलेगा। तो आतंकवाद की इस बड़ी समस्या का समाधान करने के लिए भी आर्य समाज ही खड़ा हुआ है। और देखो, चाहे वो आर्य समाज सांता क्रूज हो, चाहे ये हो, एक अलग भेद हो सकता है, लेकिन समर्थन के लिए अगर कहीं पर भी लोग खड़े मिलेंगे तो वो भी ऋषि दयानंद की विचारधारा से प्रेरित ही मिलेंगे। आज बात आई, अब ये क्वेश्चन आया कि भाई आर्य समाज आज कहां खड़ा है। मैं मानता हूं कि हारी हुई लड़ाई लड़ रहा है, लेकिन इस लड़ाई को हम जीतेंगे ऐसा मेरा पूर्ण विश्वास है। क्योंकि जैसा कि आपने कहा कि अगर क्रांतिकारी मरे हैं तो उन्होंने जन्म लिया है, तो मेरे एक मोटे मोटे हिसाब से 7 लाख तो मरे ही थे उस टाइम भी। भाई 7 लाख तो हमें मिल जा, भाई विवेकानंद दयानंद ने भी कहा 101 मिल जा तो हम ही धरती पलट देंगे। मैंने कहा रहा 7 लाख में से 7 हजार भी एक ना एक दिन तो मिलेंगे। तो मैं ये कहता हूं, मैं आशावादी हूं, मैं बहुत आशान्वित हूं। हारी हुई लड़ाई जरूर लड़ रहे हैं और बहुत बाद में लड़ रहे हैं, हम बहुत लेट हो चुके हैं। लेकिन मैंने एक दौड़ देखी थी, एक लड़की बहुत अच्छा दौड़ रही थी, उसका ठोकर लगी, वह गिर गई, उसे उठाने के लिए कोई नहीं आया और सब भागते चले गए। वो लड़की दोबारा उठी और वो फिर से भागी और रेस कंप्लीट होने से पहले वो फर्स्ट आई। तो आज भी अगर आप ये देखना कि जो सोशल मीडिया हो चाहे ग्राउंड लेवल पर हो, जहां कहीं भी किसी ने पताका गाड़ रखी है, जहां पर भी आपको वीर शौर्य और साहस दिखाई देगा, तो वहां कहीं ना कहीं दयानंद की प्रेरणा है, वहां कहीं ना कहीं हमारे वैदिक धर्म का प्रताप है, वहां कहीं ना कहीं गाय का दूध पीने वाला ही योद्धा खड़ा मिलेगा, गाय की रक्षा करने वाला योद्धा ही मिलेगा। भाई मोनू मानेसर हो चाहे वो प्रशांत पुजारी हो, वे हर एक व्यक्ति, हर एक योद्धा आपको गाय का दूध पीने वाला ही मिलेगा, भले ही गुरुकुल से ना पढ़ा हो। तो हम आशान्वित हैं, लड़ेंगे भी, मरेंगे भी और एक ना एक दिन जीतेंगे भी।